जब मैं अपनी कक्षा नौवी में गया था तो किसी ने मुझे कह दिया कि भाई तुम्हेना बहुत सारी पढ़ाई करनी पड़ेगी तभी तुम नाइंट सेंडर में अच्छे नंबर स्कोर करोगे मैं थैरा मासूम बच्चा जैसे आप हो मैंने पढ़ना शुरू कर दिया तीन बज़े से उठकर के मैं पढ़ना शुरू करता था सुबह मैं फिर स्कूल जाता था फिर आता था फिर पढ़ता था मैंने इविंचुली 77 परसेंट स्कोर किया अब तुम मुले के यह तो बहुत को जा रहा है पर इसके नंबर जादा क्यों आ रहे और इस बाट बहुत प्रेशान किया मैं बहुत सरी पढ़ाई मैंने कि है तो मुझे पता है कि एक इंसान जो जिसके ज़्यादा अच्छे नंबर आता है वह ऐसा क्या पार ओसका एक इस वीडियो में बताने वालो है अगर तुम मेरी बात से मतलब रिलेट कर पा रहे हो कि तुम भी यह जानना चाहते हो तो नीचे comment में लिख दो topper, ठीक है? topper वो बच्चा होता है जो जितना चाहता है उतना लेकर क्या simple definition ठीक है? तो नीचे कॉमेंट में लिख दो टॉपर वीडियो को लाइक परो, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, क्या वो फैक्टर होता है, जो हर एक टॉपर को पता होता है, टॉपर को पता होता है, कि पिछले साल एक्जाम में क्या कॉश्चन्स आये थे, मेरे स्कूल में मुझे दो बच्चे याद है, एक मेरे डिविजन के हमारे स्कूल में दो डिविजन थे, तो एक मेरे डिविजन के एक लड़की थी, और दूसरी डिविजन में एक लड़का था, ये दोनों उस पर्टिकुलर क्लास के फर्स्ट रैंकर होते थे, इन दोनों मे जो कई सारे लोगों को नहीं मिल पाती है, तो पेपर पैटर्न को सबसे पहले समझते हैं, उसके बाद बाकी चीजियों की बाते करेंगे, अगर मैं बात करूँ कि 9th standard और 10th standard में पेपर पैटर्न क्या होता है, तो एक second हम आगे हमारे हाँ पे, ये तुम्हारा पेपर पैटर् में जड़ा ध्यान से देखना है, सबसे पहले आपके इसमें ठीक है न, आपके इसमें रहेगा, choose the correct alternative, जो की 5 नमबर का आएगा, और ये objective question होता है, सही तो सही, गलत तो गलत, MCQ type, 4 options होगे, दूसरा होता है, 1, B, ये 5 नमबर के होता है, और इसमें भी objective question होता है, true or false, correlation, find the wordman, outright chemical name, match the following, anything, objective होगा, एक माक का एक question, या फिर कई बार आधे-ाधे नमबर के 2 sub-question पूछ लेंगे, इस तरीके का ये होता है, question number 2, एक give scientific region, आपको कोई भी 2 करने होता है, 3 में से, 2 number का एक होता है, तो total 4 number, question number 2, answer the following question, कोई भी 3 करने होता है, 5 दिये हो गया, और ये 2 number का ह हो गया, और question में 4-5 number का होता है, इसमें आपको 2 दिये होता है, जिसमें से कोई एक करना होता, और ये एक question 5 number का होता है, कई बार बच्चों को लगता है, कि इसमें बहुत सारे points लिखने होंगे, लेकिन इसमें objective question A, B, C, D, ऐसे करके, 1-1 mark, 2-2 mark के, पूछ लेते हैं, अब जब कि आपको question paper का pattern पता चल गया है, तो मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ, कि science के, जितने भी chapters है, वो सारे chapters मैंने इस channel पे एच्छे से explain कर रहा है, शायद आपको ये पता भी होगा, social study और, social study पे history, geography, political science भी explain कर रहा है, और important बात, कि जो इसके important chapters के important points है, basically मानलो कि important concept है, जिस पर question पूछे जा सकते है, उसकी एक पूरी के पूरी detailed PDF, एकदम detailed PDF मैं आपको इवाद दिखा देता हूँ, तो अभी आप ये detailed PDF मैंने पूरा का पूरा, यहाँ पे देखो, सारे chapter wise important question दिया हुआ, ये पूरा का पूरा मैंने upload कर दिया है, हमारे application के pre material वाले section मे उसको कैसे access करना है, उसका एकदम simple सा तरीका है कि आपको हमारे application के उपर जाना है, उस application को download करना है, link description में रहेगा, वहाँ पे आप जैसी login विगरा कर लोगे, आपको सामने ही chart tiles दिखेंगे, एक के उपर free material लिखा रहेगा, उसमे class 9 वाले group में चले जाना, आपको सब मिल simple है, ठीक है, वहाँ से आप ये ले लेना, अब बात करते हैं दूसरे factor के बारे में, एक जो topper बच्चा होता है, उसको paper pattern पता चल गया, वो हमेशा जाता है और अपने teacher से कहता है कि मैम मुझे पिछले 2 साल, 3 साल के papers दे दो, उसका वो print ले लेता है 9 standard में, और उसको analyze करता ह कि यार पिछले साल, laws of motion से ये पूछा था, इस type के question पूछते हैं, exactly जरूरी नहीं कि वही question आएगा, बट इस type के question पूछते हैं, तो ये awareness से तुम्हारे number बहुत ज़्यादा improve होंगे, अब मैं तुम्हें एक proof दिखाता हूँ कि कई सारे हमारे बच्चे जो हमसे पढ़ते ह number किस level पे improve हुए है, बस इस छोटी सी बात को follow करके, अब भीको 9th standard में अलग-अलग results आते हैं, अलग-अलग school अपना-अपना result बनाती है, तो तुम school का नाम देख सकते हो, तुम बच्चे का नाम देख सकते हो, और तुम ये percentage देख सकते हो, ये वो बच्चे हैं, जो हमारे victory batch में पढ़ चुके हैं, हमारी batches होती है, victory batch, RM batch, 9th standard की victory batch होती है, उसमें पढ़ चुके है, और उसमें बहुत imaging discount भी चालू है, अगेन यहाँ पे तुम एक result देख सकते हो, 97.66%, अलग-अलग schools की result है, अगेन एक result देख सकते हो, 96.16%, मैं कहें कह रहो, जो बच्चा जितना चाता है, उतना है उससे ज्यादा score कर सकता है, अगर इमानदरी से चीजे करे तो, 95%, यहाँ पे तुम देखो, 94%, then we have यहाँ पे 90%, तो यह ऐसे results तुम भी ला सकते है, क्योंकि, you know, victory is not the property of brilliant, it's the crown of those who bore themselves in front of hard work, देखो, अब यह जो result है, teacher तुम्हें क्या करेगा, teacher तुम्हें बताता है, दूसरा, वो लोग paper pattern, पुराने papers लेते हैं, teacher से, उसको analyze करते हैं, वो 30 सा secret है कि वो महनत करते हैं, ऐसे ही नहीं सर पे ताज मिल जाते हैं, learners, अगर आप भी महनत करने के लिए सयार हो, तो हमारा एक batch है, जिस batch का नाम है, basically, victory batch, अभी अगर आप यहाँ पे देख 5000 रुपे में, आपको क्या-क्या मिलने वाला है, मैं एक बार आपको बता देता हूँ, learners, इस 5000 के अंदर, आपको सबसे पहले, ठीक है न, आपको सबसे पहले, आप English medium हो, semi English medium हो, दोनों के लिए, सारे subjects आपको मिल जाएंगे, तो ये पूरी teachers, सारे teachers पढ़ाते हैं, live, ये ज आपको, आप mobile PC, tablet कहीं पे भी access कर सकते हैं, हर एक class की recording भी दी जाती है, chapter wise doubt clearing session होता है, live revision कराते हैं, exam से पहले, personal mentorship होता है, test series लेते हैं बच्चों का, जिसमें बच्चों को हम paper check करके देते हैं, तो बहुत सारी चीजे इसके अंदर, कहां बज रहा है, तो बहुत सारी चीज आपके पेपर पैटन को आप समझो, अपने school teacher से help लो, बाकी subject के लिए, बस मचा दो, एक बार अपने school teacher से जरूर confirm कर ले ना, कि आपके school में paper pattern कैसा होता है, that will actually help you, all the very best, और अगर आपको ये बात समझ में आ गई है, तो you know what you want to write in the comments, comment आपको टॉपर लिखना था, happy learning.